अज के वीडियो में पढ़ने वाले हैं BCSL 013 जिसका ने में Computer Basic and PC Software Lab तो इसमें हम पिछली वीडियो में Unit 1 & Unit 2 जो है डिसकस कर चुके हैं आज हम Spreadsheet की उपर बात करने वाले हैं What is a Spreadsheet and what is a Spreadsheet and what is a Spreadsheet और क्या होता है ये सब कुछ देखेंगे What is a Spreadsheet? तो एक Spreadsheet क्या होता है जिसमें rows, horizontal rows, vertical columns जिसके अंदर हमें कुछ देटा को स्टोर कर साते हैं तो इसकी कुछ definition है वो मैं बोल देती एक बार Electronic Spreadsheet is a computer application that simulates the paper worksheet to arrange data into rows and columns and store various type of data तो ये होता हमारा Spreadsheet इसके अंदर कुछ Excel के basic होते हैं किसी भी document code जो तुमारी Spreadsheet है उसको किस तरह से save, save as कर रहे हो या फिर उसको open कर रहे हो फिर उसके अंदर कुछ data को enter कर रहे हो editing कर रहे हो उसके साथ में और कुछ format बना रहे हो मतलब कि उसका color बदर चेंज कर रहे हो या फिर उसका text वगेरा formulas and functions होते हैं कुछ जैसे कि आप add कर रहे हो addition के लिए कुछ formulas है कुछ maximum के लिए कुछ आप के पास काफी सारी चीज़े है using the Excel reference कि आप किसी cell को reference देकर उसके साथ में hyperlink का जो है वो जोड रहे हो उसके बाद है linking worksheet की फिर functions है कुछ working with worksheet working with tables and charts है और फिर कुछ other useful feature है वो भी देखेंगे ठीक है तो start करते हैं अपने वीडियो आगे तो जिन भी बच्चों को यह नहीं पता है कि Excel किस तरह से use उसके लिए simple चीज़ है अगर आप window 10 में यूज कर रहे हो तो आपको यहां पर लिखा रहा है ताइप here to search तो आप यहां पर जाकर Excel सर्च करोगे तो आजाएगा अगर आप windows 7 में है तो आपके पास क्या है वहां पर भी आपको search के लिए मिल जाता है तो जब आप यहां पर उसमें विंडो 7 में आप start button पर जाओगे और उसके अंदर आपके पास आता है all accessory करके पुछ है और प्रोग्राम में आता है उसमें जाओगे फिर आपको Microsoft Office select करना पड़ेगा उसके अंदर आपको spreadsheet या फिर MS Excel लिखा हुआ दिख जाएगा उसमें क्लिक करोगे तो आजाएगा और दोनों में यह useful है यह feature तो आप इसका use कर सकते हो असान से विंडो की के साथ में R प्रेस करना है और यहां पर Excel लिखोगे E, X, E, L और OK या Enter प्रेस कर दोगे तो यह आपको कुछ इस तरह का दिखाई देगा तो सबसे पहले हम अपने डोकुमेंट को सेव करते हैं ताकि अगर लाइक चली जाए तो हमारे डोकुमेंट जो है वो खराब ना हो या फिर वो हमें दुबारा से बनाना ना पड़े तो हम अपने डोकुमेंट को यहां से जाकर इसको क्या करेंगे? या फिर आप कंड्रोल एस करके भी सेव कर सकते हो सेव करेंगे और आप इसका नेम कुछ भी रख सकते हो बुक वन जो है वो डिफोल्ट रहता है ठीक है तो आप इसको सेव कर लो इस तरह से ठीक है यह हो गया सेव उसके बाद में आपके पास देखो यहां पर जो है यह होती है जो भी आपको ABCD दिखाई दे रही होते है हमारे कॉलम्स 123456789101112 जो भी नंबर दिखाई दे रही होते है हमारी रोल्स ठीक है तो मैंने बुक वन कर दिया वो कुटू भी तरी जो भी आप चाहते हो तो इस तरह से आप इसको चेंज कर सकते हो और यहां से जाकर आप एक वरक्षित एड़ हो जाएगी तो बाइडिफॉल्स 3 रहती है एक्स्ट्रा आप इतनी भी आड़ सकते हो तो यहां तक आपको क्ल कांटिंग आज़ा है तो मैंने इसको सेलेक किया और उसके बाद में यह जो प्लस का साइन आएगा उससे आपको पाता चलेगा कि यह ड्रैग हो रहा है तो आप इसको कितना भी ड्रैग कर सकते हो आपको उतनी कांटिंग देगी 27 तक किया 27 तक मुझे कांटिंग गलाई तो अब आप चाहें तो इसको जनवरी फरवरी लिख सकते हो ठीक है जनवरी लिखा एपको पूरा नहीं लिखना जाती है मैं जाते हो यह अपने आभी मिल जाए मुझे तो होते तो यह वैसे 12 है तो दिसंबर तक 12 हो जाएंगे फिर अगर उसके आगे भी आप लिखना जाते ह क आपके पास यह जो सैल है तो यह जो से पहले माऊ जोन कर लेती हम फुझेख यह जो फाल में कलाल में है ना जो जो इंट पड़ गया समफ इसाथा रहा है यह जो प्लिक करें मऱ्त रकष चाहे今 सब भीत है और यह जातम भीतक्रित का त Hybrid सब्सक्राइब जाते हो जो जो हो आप चाहते है तैसा हम भी जाएख सबक्राइब एक आप चाहते है और खूल से करने जाते हों तो सब्सक्राइब आप सब्सक्राइब तो यह इस तरह ही ना MR 皮ण करते हैं तो यह नीचान करने के लिए ने ने चाहिए नोहीं अच्छा खिता इमें आपको डेशित है से डिफरेंट है तो यह आपको समझ में आ गया होगा अभी हाँ पर एक चीज और है कि मैं को अगर कोई काम करते करते कई बार क्या होता है कि हमें कोई चीज एड गरनी पड़ जाती है अब हमें नहीं पता था कि हमें एक और जो कॉलम की या फिर रो की जरुवत पड़ेगी या फिर एक चोटे से जरुवत पड़ेगी तो उसके लिए जहां पर भी आपको जरुवत है तो आपके गरो कि लेफ क्लिक करोगे या फिर इंसर्ट पे जाओगे यह जो इंसर्ट वाला ओप्शन दिख रहा है यहां पर जाओगे उसके बाद में यहां पर भी आता है यह तो दोनों तरीके से मैंने मिटा दिया इंसर्ट पे क्लिक करोगे और यहां पर देखो shift cell right थीक्या राइट में एक cell आ जाएगा shift cell down मताम कि आपको यह cell है न पर इसम Stream down करना है या फिर इस तरह से आपको इंसर्ट करना है कहां पर Inject करना पर एक अगर एक इनटायर और इंटायरोा को दो एक राखिया है, तो आप सकती है ओ, सक सैक भी मुनुददस करें, तो यहां तक आपको clear होगा और यहां तक आप देखो यह आगी है मेरे पास एक तो मैं यहां पर जाकर नहीं आप रिजल्ट ली देते हूं यह फिर कुछ भी लिगवा यह जो आपको दे रखा हुगा एक्जाम में जो भी आपको वरक्शीट बनाने का कुछ भी वरक्शीट तहदी दिखा है तो यहीं दिख्धा नहीं लेकिन जब हम किसी भी चीज़ की कि wording लिखते हैं तो हम चाहते हैं कि वह उसको काफी बड़ी में आए तो हम क्या करेंघ इसको będzie करता है डी जो ses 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 कर लिया भी तो मैं करूगी आपको जाना है फॉर्मेट पे पर क्लिक करोगे यह पर आपको udah यह लहा तो इसका नाम बहुत बढ़ा होता है तो हम इसका करते है श्रिंक to fit तो इसका भी यूज करके भी मैं दिखा देती हूँ तो आपको पता चेज़ेगा भी तो यह हमारा यूज हो गया तो इसको अगर हम इसको लेफ्ट में करना चाहते रिजल्ट को तो इस तरह से हम इसको सेल अब यह देखो यहां पर क्या आई है काफी सारी जो स्पेस गीर रहा है तो मैं इसको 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 सेलेक करना चाहते हूँ एफटू करोगे आप ठीक है और इसको सेलेक किया और आप इसको जाओगे फॉर्मेट पे फॉर्मेट सेल अभी मैंने बताया था स्रिंक to fit इ इसको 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 तो यहां को समझ में आ गया होका हुआ तो इसके बाद में आपके पास आता है insert, तो शुआड पशन होते हैं कि तो आप सकते हैं तो तो आप आप के आपण को तेम्झे लिए उसकंट पैस च ही तो तो आप computer की pictures use कर सकते हो clip art के अंदर काफी सारी images होती है उनका use करते हैं तो हमकी clip art की image लेते हैं clip art पे जाएंगे computer पे और लिखा और हो किया तो यहां पर आपको मिच आएगी images काफी सारी और मैंने इसको select कर लिया इस image को select किया तो मैंने इसको अठाया और यहां लेकर से लिए और इसको cut कर लिया तो हमारे पास image आगए उसके बाद आप इस image के साथ में कुछ भी कर सकते हैं उसका form मतलब किस तरह का आपको border चाहिए यह सारी चीज़ आप इसके अंदर कर सकते हो उसके बाद है columns use करने है तो columns कुछ इस तरह के हो जाएंगे और उसके बाद में पाई lines का use करने है जैसे कि आपने दिखा होगा कि यह स्टैटिस्टिक्स में भी use के जाते है कि कोई भी किसी चीज़ का graph अगर बढ़ रहा है तो जो है lines से बताने के लिए तो इसका use के जाता है पाई चार्ट के लिए आपको पाई यह जो circle वाला होता है बार चार्ट भी आप use कर सकते हो फिर area चार्ट भी आप यूज कर सकते हो scatter जहां पर x और y की जो values होती है वो आपको point out करनी है उसके लिए use के जाता है कुछ अधर चार्ट भी होते है यहांबर hyperlink पूछ लिया जाता है तो hyperlink के लिए मैंने march पे क्लिक किया उसके बाद मैंने hyperlink किया अब यहांपे आपको जाना कहांपे है page in the document इसमें आपके बाद देखो यहांपे जितने भी आपकी cell reference मैंने भी पताया था कि हम पढ़ेंगी तो यहांपर आपके पास काफी सारी जो है यहांपर आप जितने भी documents पे आप work कर रहे हो तो उसके साथ में अगर आपको hyperlink करना है तो मैंने यहांपर na seat 4 select कर लिया seat 4 पे और यहांपर आपको क्या select करना है जो भी आप मतलब जी मैंने 8 कर लिया जी 8 पे जब हम seat 4 मतलब मार्श पे क्लिक करेंगे न तो हम कहाँ पोच जाएंगे seat 4 के G8 में तो अभी हम इसको okay कर देता है तो अभी आप देखोंगे देखो मार्श क्या बन गया एक link की तरह बन गया अब देखोंगे यह कहाँ पे है seat 7 में जो है वो वक कर रहे है मार्श पे क्लिक करेंगे आप कहाँ पोच गए seat 4 के G8 यह हमने उसके अंदर फिल्ड किया था तो इस तरह से कुछ यह वक करता है hyperlink तो आप चाहिए तो अगर आप शीट पे वह कर रहे हो तो कई बार क्या होता है कि एक seat से आप दूसरी seat पे रेफरेंश देना चाहते है तो इसके लिए यूज कर लेते है कई बार क्या होता है कि इसी other documents के साथ भी यूज कर सकते है तो इसका यह यूज होता है मैंने यूज करके भी रिखा दिया वर्ड हैडर फूटर का यूज कर सकते है कि आपके document के अंदर आपको कुछ हैडर चाहिए मतलब हैडिंग के लिए कुछ चाहिए फूटर पे आपको page number वगरा चाहिए वह आप यूज कर सकते हो फिर word art में क्या होता है कुछ इस तरह का आजाता है तो आप जिस पे भी क्लिक करोगे तो वह box आ जाएगा और उसके अंदर आप क्या करोगे इसका यूज कर लोगे ठीक है ऐसे होता है और इस text को आप चेंज कर सकते हो गर्षान करें जो वह आप इसके अंदर लिख सकतेों तो इस तरह से इसका यूज कर जाता है और आप चाहिए तो आप चाहिए हो इसको कहीं पे भी रख सक्ते हो आप इसको एड़िंग के रूप में यूज कर सकते हो तो यह कुछ इस तरह से होता है इसके बार पास यह उसके बार है हमारे पास यह है टेक्स बॉक्स का यूज़ तक क्लिभ किया जाते है कर यह दो दीचष बार हमारा बॉक्स अजम के और चोटा बड़ा जैसर भी आपका मन खरे तो जब आप इस टेक्स को एड़ेस्ट करोगे ना मतलग इस बॉक्स को एड़ेस्ट करोगे तो यह तो यह इस लिए पर एड़ेस्ट करते हैं तो यहाँ पर शिग्नेचर लाइन की अग्यारा एड गरना चाहते हैं कि हमारी authenticity पता चले कि हाई यह इस person के द्वारा भिज गया है तो वहाँ पर नीचे आपका जब भी आप इस पर वक करोगे तो वह आता रहेगा signature line आपकी एड हो जाएगी ठीक है आपके पास पूरे अचा़ ni होटे हैं आप की बोड है कर दो पर दिखाई ज्यूब्हा अपको यहांपर जाएंगे आप इसा नहीं दिखने कोमुल जहाए और किसी भी symbol का यूज कर लोगे और यहां पर जाके आप जो character code यहां ने जो अपना वो था इसका जो theory वाला था उसके अंदर देखा था तो यह character code यहां पर आप select करोगे तो उसी पर चला जाएगा वो ठीक है और उस character code को आप यूज कर सकते हैं आप यहां से जाकर उनको भी यूज कर सकते हैं कि paragraph के लिए और यह सारी चीजे यहां से मिल जाती हैं तो यहां पर हम किसी भी symbol को choose कर सकते हैं यह other other languages में भी होते हैं तो जितनी भी language है अभी Hindi के कुछ है उर्दू के कुछ है तो सबके लिए अलग-अलग symbols बनाए हुए हैं त तो यहां कि किसी को भी कोई दिक्कत ना हो ठीक है हम अपने text को आराम से इसमें से जाकर चूज कर सके एक symbol को तो भी हम यहां पर से कोई भी से लेक्ट करेंगे और उसको यूज कर लेंगे तो मैंने यहां पर 5 का symbol जो है वो यूज कर लिया इंसर्ट करोगे इस कितनी भी ब कर दो P Se Queen को सुमझ को मैं हूँ स्कूल मैं कि मैं मैं एक लुग स्ट्रशीन को को चिफिता इंसर्ट कर वहां आप से दीक्ञा कर सकते इप वह तर् digital दिखनगा तो यहां आपको समझ में घो श्माड़ को समझ मैं आ कि किसी जा 봐 घकर सकते हैं थेली गया में बाट जाह कर जा पीच है करना है तो यहां पर पेजम करने ही है तो आपको दो इंप स्थूख कर सकते हो और जिए एक्षक कोई हम से ऑडिया कारे है ते जैंद काफ़ी यह कोईप थेम कर सकते हैंomena तर शन्में पाइब मन्यालों है तो सथ हो a Medicine Rots Reg Sud कोई भी備 इंप कर सकते हो। कि और चीज़ मुए पोज्ध करना यह तो आ क्टैसरी को आप סटमी कर सकते हैं है describing करना है उसके यह करते हो यह किस तरह का सब्सक्राइब छेट कर सकते ह। अरण से बस्क्तित कि पर ले नहीं है या फिर बहुत सारी अलग alag टाइp की paper होता है ना वह आप इसमें से use कर सकते हो printing area print area ठीक इस tract print area कि कितने area का आप print लेना चाहते हो clear print area जब आप set कर दोगे तो अगर अगर उस area का नहीं चाहिए और भी तो आप किया कर सकते हो clear कर सकते हो print area को उसके बाद है बेक कर सकते हो आप एक पेज को ठीक है कि आपको कितने तुकड़ों में उस पेज को बाटना है फिर बैक्ग्राउंड के कुछे में जेस्ट चेंज कर सकते हो और प्रिंट टाइल्स का यूज कर सकते हो ठीक है उसके बाद है आपकी जो यह हाइट और वेट मतल तो आपको चाहिए उसके बाद हम चलते हैं फॉर्मूला पर फॉर्मूले देखो आपको जिस तरह हर टाइल के फॉर्मूले यहां पर कई जो है प्रीडिफाइन फॉर्मूले हैं जैसे कि पॉट्टो सम में जाओगे तो आपको सम एभरेज काउंट नंबर मैक्स मिनिमम और बहुत सारे फॉर्मूला जो है वो मिल जाएंगे तो अभी हम इनका यूज करना देखते हैं देखो कैसे करते हैं मैंने यहां पर लिखा 90 और यहां पर लिखा 70 और यहां पर मैंने इन दोनों का एड़ करना है तो मैं क्या करूँगी सम पर जाओंगी और सम पर जाओंगी दोनों में आंसर जो है वो सेम आएगा तो आप इस तरह से भी यूज कर सकते हो और इस तरह से भी आप उसका यूज कर सकते हो दोनों में देखो यह जो फॉर्मूला बॉक्स है उसमें जो वैल्यू है वो सेम आ ठीक है उसके बाद रिसेंट यूज किये हुए जो वीडियो बनाइ पर चेके सकते हो, फोट चाहिता है, यहां पर आपको मिल जाती है, उसके बाद से पार कुछ होते हैं, लोजिकल फ़ॉलेस, और एक्सौर, इस इस चाहिता है, तर अच्छे मोफचार, एक्सुर, पर शुचार, प्रॉलेटेस, वीडियो मुप व्युक पार क यहां पर आपको मिल जाएंगे, मतलब यहां पर यह है कि आपको पूरे फॉर्मुले को लिखने की ज़रूरत नहीं, आप बस इस पर क्लिक करोगे और किसके लिए और फॉर्मुला चाहिए उसको सेलेक्ट करो और अपने आप आ जाएगा, ठीक है, तो यहां पर कुछ और भी से पर इस पर आप एक आप एतनला जाएगा, उसके बाद है हमारे पास कैलकुलेशन option, का यूज कर सकते हो, एक पर इस पर क्लिक ता ना तो इनसर्ट फंक्शन पर गया है, फंक्शन का जो आग्मिंट है, वह किस लाइन है, इस ना पर आप रहो है, यहां पर यहां पर यहा जाएंगे तो हम इसके लिए उसका यूज करते हैं तो जब हम ऐसा कुछ करेंगे तो हम उसके बारे में पढ़ेंगे इसमें आपका कुछ ऐसा दिया नहीं है इसके बाद है रिव्यू के अंदर देखो अगर मैंने कोई स्पैलिंग गलत लिखी है मैंने इंग्लिज की स्पैलिंग गलत लिख दिना ठीक है तो मैंने आई नहीं लगाया माहन दो अब यहां देखो यह एफटू क्लिक करेंगे तो एफटू से इसके अंदर चले जाएंग और यहां पर जाएंगे तो मिरे को इहां पर काफी सारे option मिल जाएंगे English चाहिए या कोंगी spelling है जो आप लिखना चाह रहे थे तो मेरे को काफी सारे option देदेगा मैं English select किया और इसको change किया अगर मैं चाहते हूं कि यह मेरी spelling थीक है मैं इसको ignore करना चाहते हूं एक ही था तो यह हो गया complete उसके बाद है research कि हम find और search का कोई भी जाकर यहां पर use कर सकते हैं ठीक है अभी हम यहां पर English पर क्लिक है अगर कुछ और search करना है तो यहां पर आप लिख सकते हो ठीक है तो क्या हो जाएगा सर्च हो जाएगा और यहां पर भी आप all reference book देख सकते हो कौन कौन सी है उसके बाद है ट्रांसलेट कर सकते हो आप अपनी language को किसी other language में ठीक है यहां पर option नहीं आ रहा है ठीक है उसके बाद में एक होता है आपके पास comment तो मेरे को ना comment डालना है comment में देखो क्या है मैंने य पर जाओंगी new comment तो ला time डगा रहा है देखो comment में गया अब यहां पर मेरे को कुछ भी लिखना है भी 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 लिख दिया ठीक है उसको हटा दिया तो यहां पर जब भी मैं जाओंगी तो यहां पर क्या है कमेंट में क्या होगी यहां पर रेड कलर के ट्रैंगल से पर पर बन जाएगा तो वहां पर क्या होगा पीप लिखा हुआ आएगा तो नेक्स और प्रीवियर आप देख सकते हो तो इसके पार आपको अपनी शीट को प्रोटेक्ट करना है तो प्रोटेक्ट पर जाओगे तो आपको पास्वोड बगाना पड़ेगा जिससे आपकी प्रोटेक्ट पूरी अगर पूरी वर्क बुक को आपको प्रोटेक्ट करना है तो आप इसका यूज कर सकते हो और शेयर वर्क बुक टिक है अगर आपकी जो वर्क बुक है किसी और के साथ शेयर करनी है तो यहां से जाकर आप शेयर कर सकते हो तो उसके बाद है वियू में और बिल जाते हैं तो पर मंधर पर रायूँ को चाल जोह बारे में ऐंगे माद सब्सक्रियर और जोहाना है ठीडर के लगनागा कर दो इस रो को ठीक है फ्रीज टॉप रो तो यह फ्रीज दूब नहीं रहा है यह फ्रीज ओगई आपका जो बाकी सारे डॉक्मेंट है वो चेंग ओगे है तो यह होता है हमारा फ्रीज तो यहां तक आपको समझ में आ गया हो आप सुस्य आप कर सकते हैं यह भाल्ट एक गजू करते है तो आपको वीडियो चाह लगा होगा गरुडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और हमने देखे अब लिए बनाया था तो आप इसको पूरा दिखा रही है तो पहले से लेकर यहां पर इसको यहां पर चेंज कर लिया है तो सब सब्सक्राइब और इसको इसको शॉर्ट करने के लिया तो आप देखो गए कि जन्वरी फरवरी सबको चेंज हो गया है अप्रेल सबसे उपर आ गया, फिर अगस, दिसमबर, फर्वरी, जन्वरी इस तरह से ये जो है, वो अपने आपी सौट हो गया है, ठीक है, सलेक कर सकते हो, फाइंड और सलेक्ट और इन सब चीज़ों का यहां से ही पूस कर सकते हो, तो I hope कि आपको वीडियो चलगा होगा, व तो मैं यहां पर 8888 क्लिक देते हो, फिर पॉइंट लगा कर अगर कोई नंबर सेलेक्ट करना है, तो यहां पर जाकर आप इसको यूज कर सकते हो, ठीक है, I hope कि आपको समझ में आ गया होगा, thank you for watching, next video में हम पावर पॉइंट के बारे में बात करेंगे, और subscribe करो चैनल को त